Hello my dear students, welcome again in this channel. और जैसे कि हमने इससे लास्ट क्लास में आपके लिए आपकी N C E R T eighth maths start करती है और आपको उसका फर्स्ट चैप्टर जो परिमेय संख्या Rational Numbers है उसकी फर्स्ट एक्सरसाइज भी स्टार्ट कर चुके हैं। तो आपने अभी तक फर्स्ट क्वेश्चन जो कि है उसमें दो क्वेश्चन थे, आपको याद हो तो उचित गुणधर्मों का प्रयोग करके आपको सॉल्व करने थे, वो किए। आज की क्लास में हम उसी एक्सरसाइज को आगे बढ़ाएंगे और आज का जो सेकंड क्वेश्चन है वो किस प्रकार से पूछा गया है कि आपको इन निम्नलिखित संख्याओं का योज्य प्रतिलोम लिखना है। तो समय बर्बाद ना करें और हम अपने सवाल को करते हैं। तो हल पहला सवाल है, क्या लिखा है इन्होंने, दो बटे आठ, इनका क्या निकालना है आपको, योज्य प्रतिलोम। तो हम लिखेंगे दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम। ठीक है, बहुत आसान है। आपको करना क्या है कि जो भी ये संख्या है इसके सामने माइनस का यूज़ करना है। ठीक है, इजी है, बहुत इजी है। सेकंड क्वेश्चन है माइनस फाइव अपॉन नाइन का योज्य प्रतिलोम, का योज्य प्रतिलोम बराबर माइनस योज्य प्रतिलोम का, और किसका निकाल रहे हैं आप, माइनस फाइव अपॉन नाइन का। आपने यहाँ देखा पहले वाले क्वेश्चन में मैंने ब्रैकेट नहीं लगाया था, आप चाहो तो लगा भी सकते हो। ठीक है, ऐसा ब्रैकेट लगा के उसके बाद आप ओपन कर दो, कोई दिक्कत नहीं, और ना भी लगाओ तो चल जाएगा। लेकिन इसमें मेरे को लगाना अनिवार्य है। क्यों है, क्यों ज़रूरी है, क्योंकि इस ऑलरेडी माइनस वाली <coughs> संख्या है, तो माइनस वाली संख्या जब भी आप योज्य प्रतिलोम निकालो माइनस वाली संख्या का, आपको ब्रैकेट में लिखनी वो संख्या। अब जब ब्रैकेट खुलता है तो ये वाला माइनस और ये वाला माइनस दोनों लड़ भिड़ के क्या हो जाते हैं, प्लस फाइव अपॉन नाइन। ठीक है, अब आप चाहो प्लस लिखो अथवा ना लिखो, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, तीसरा सवाल क्या है, minus six upon minus five का योज्य प्रतिलोम, का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, माइनस तो आएगा, फिर ब्रैकेट में minus six upon minus five. ठीक है, तो अब इसके दो तरीके हैं, पहले आप इस माइनस को यहीं कैंसिल कर दो, ठीक है, उसके बाद आप फिर इस माइनस को यहाँ ले आओ तो माइनस सिक्स अपॉन फाइव। या दूसरा तरीका क्या है कि पहले आप माइनस और ये माइनस प्लस कर दो, सिक्स अपॉन माइनस फाइव कर दो, फिर इस माइनस से इसको कैंसिल करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस माइनस ऊपर चला जाएगा। ठीक है, तो ऐसा जैसा आपको उचित लगे वैसा आप कर सकते हो। चौथा सवाल है आपका टू अपॉन माइनस नाइन का योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम। ठीक है, तो माइनस योज्य प्रतिलोम किसका निकाल रहे हैं अपन, minus two upon minus nine का। जब इसको ब्रैकेट खोलोगे तो ये ऊपर ही जाता है। ठीक है, तो माइनस टू माइनस नाइन और ये माइनस से माइनस अलग हो जाएगा, टू बाय नाइन, राइट। यहाँ तक शायद आपको कोई दिक्कत नहीं। फिफ्थ वाला क्या है, उन्नीस बटे ऋण छः का योज्य प्रतिलोम, का योज्य प्रतिलोम ज्ञात कीजिए।
तो माइनस लगा दिया आपने, माइनस लगा दिया। अब ये भी माइनस का है इसलिए हम इसको भी ऐसा लिखेंगे, बिल्कुल सेम। ये ऊपर माइनस का जाएगा, उन्नीस बटे हो जाएगा कितना, माइनस का छः, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, उन्नीस बटे छः। ये हो गया इसका योज्य प्रतिलोम। I think आपको बहुत अच्छे से समझ में आया, बहुत कठिन नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है, हर बच्चे को समझ में आ सकते हैं। आप इसको वीडियो पॉज करें और देखें। फिर इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं, और मीन्स थर्ड क्वेश्चन, जो कि आपका थर्ड क्वेश्चन है ये, और वो क्या है, पहला है इसमें x इक्वल इलेवन ग्यारह बटे पंद्रह और x बराबर ऋण तेरह बटे सत्रह के लिए हमें ये सत्यापित करना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ लिखा हल और फिर यहाँ पर क्या लिखा पहला, ठीक है। क्या सत्यापित करना है हमें, x बराबर ग्यारह बटे हमको दिया गया है पंद्रह। अब हमें x माइनस का और माइनस का बराबर x ये सत्यापित करना है। कुछ नहीं करना है आपको, आपने जो प्रश्न पहले वाला प्रश्न किया है उसी का यूज़ इसमें करना है। भाई ये माइनस तो जो कहते हो, ये ब्रैकेट जो कहते हो, माइनस ये वाला जो कहते हो, x की जगह कितना रखोगे इलेवन अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, इक्वल यहाँ x की जगह इलेवन अपॉन फिफ्टीन। अब इसको सॉल्व करना है और इससे ठीक पहले वाले सवाल में आपने इसको किया है। कैसे करते हैं भाई, ये ब्रैकेट खोलेंगे, ये वाला माइनस ये माइनस, दोनों की लड़ाई होगी, लड़ भिड़ के ये क्या हो जाएंगे प्लस, तो इलेवन अपॉन फिफ्टीन प्लस का हो जाएगा इक्वल इलेवन अपॉन फिफ्टीन। इस प्लस को आप चाहो तो लिखो, ना चाहो तो छोड़ भी सकते हो, लेकिन अगर माइनस हो तो उसको नहीं छोड़ना। मतलब इस स्टेप के बाद ये स्टेप आप ऐसा लिख सकते हो प्लस हो तो, लेकिन माइनस में ऐसा नहीं किया जाता, माइनस का स्टेप माइनस में ही रहता है, ठीक। सेकंड क्वेश्चन क्या है, मीन्स यहाँ माइनस है तो माइनस ही रहेगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन के लिए हमको दिया गया है x equal minus thirteen upon seventeen. तो अब हमको क्या करना है भाई, यहाँ पर इसको पुट करना है, तो माइनस ये, ये वाला माइनस, अब ये एक और माइनस आ गया, तो क्या करो आप, इसके लिए बड़ा, बड़ा ब्रैकेट लगाओ और इसके लिए minus thirteen upon seventeen small वाला ब्रैकेट, और यहाँ पर कितना आना चाहिए माइनस सेवनटीन। तो पहले क्या करोगे, हमेशा ध्यान रखना, पहले स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करना, तो ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा प्लस थर्टीन अपॉन क्या हो जाएगा सेवनटीन, ठीक है, equal minus thirteen upon seventeen. ये जब ब्रैकेट खोलोगे तो ये माइनस और ये प्लस, एक्चुअल में क्या है ध्यान रखना कि माइनस इंटू माइनस कितना होता है प्लस, मतलब समान चिन्हों का गुणा हमेशा धन होता है, चाहे वो ऋण हो चाहे वो धन हो। अगर धन और धन वाले गुणा हो रहा तो भी धन होगा, लेकिन अगर एक धन और एक ऋण का गुणा होता है तो वो ऋण होता है। हम्म? ये आपको याद रखना है, ऋण होता है। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है, जब एक ब्रैकेट के सामने कोई भी संख्या होती है और इसके ऐसा कुछ लिखा रहता है और ब्रैकेट जब हम खोलते हैं ना तो जो भी संख्या सामने होती है उसका गुणा होता है, ठीक है। तो उसका गुणा इसमें भी होता है और उसका गुणा इस वाली संख्या में भी होता है। मतलब जितनी भी संख्याएं आपकी ब्रैकेट में होंगी उन सभी के साथ गुणा होता है। लेकिन जब कभी भी आपने यहाँ देखा इसका गुणा ये आया, क्यों आया? क्योंकि यहाँ प्लस था और यहाँ प्लस था, दोनों प्लस का। तो सबसे पहले संख्याओं से पहले भी किसका गुणा होता है? चिन्हों का गुणा होता है। तो धन और धन, क्योंकि धन और धन एक से चिन्ह है, इसके लिए इनका गुणा धन आया, ठीक है। तो हमने अभी देखा कि हम धन का ना भी लिखें तो धन ही रहता है, ठीक है। और जब इसका और इसमें देखा आपने तो पहले पहले चिन्ह का ही गुणा हुआ है, ये प्लस और ये माइनस, पहले चिन्ह का ही गुणा हुआ है, चिन्ह का गुणा क्या हुआ? और प्लस और माइनस का गुणा माइनस, इसलिए यहाँ पर माइनस आया, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे यहाँ पर प्लस और ये माइनस का गुणा होगा तो क्या आएगा? माइनस, प्लस और माइनस माइनस और प्लस का गुणा माइनस आएगा, तो थर्टीन अपॉन सेवनटीन, और ये लिखा हुआ था माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। तो हम यहाँ ऐसा लिख सकते हैं कि भैया left hand side right hand side के इक्वल है, है ना। यहाँ पर भी हम ऐसा लिख सकते हैं left hand side right hand side के इक्वल है। अब मान लो क्या होता, अब मान लो क्या होता कि अगर यहाँ इलेवन अपॉन फिफ्टीन होता और यहाँ माइनस इलेवन अपॉन फिफ्टीन होता, तो हम कहते हैं left hand side not equal to right hand side, right. तो यहाँ फिफ्टीन है, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल है। तो यहाँ पे क्या समझ में आया, अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो not equal लिख देते हैं, नहीं बराबर नहीं है, ठीक है। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन है, इसको भी अच्छे से देखें वीडियो पॉज करके, उसके बाद फिर हम चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। तो चलिए हम अब चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और चौथा क्वेश्चन है निम्नलिखित के गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है आपको, ठीक है। तो, तो अपन क्या करते हैं इसका गुणात्मक प्रतिलोम। तो देखो सबसे पहले क्या है, गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है इसको भी हम समझते चलें। जैसे मान लो तेरह है, पहला क्वेश्चन है माइनस तेरह। एक्चुअल में इसका हमें गुणात्मक क्या निकालना है, गुणात्मक प्रतिलोम निकालना है, ठीक है। गुणात्मक प्रतिलोम इसका ज्ञात करना है। तो ये तेरह नहीं है, एक्चुअल में किसी भी संख्या के बटे में हम एक लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं भाई, जैसे मान लो कि तीन है, तीन के बटे में एक लिख सकते हैं, इसका मतलब तीन ही है। क्यों है तीन? क्यों तीन बटे एक का मतलब है हम एक से तीन में भाग दे रहे हैं, तो एक की दुनिया कितने बार पढ़ोगे आप, तीन बार, एक तिया तीन, शेष पर आगे शून्य, मतलब आंसर क्या आएगा, तीन ही आएगा। तो किसी भी संख्या के बटे में एक होता ही है, या हम लिख सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो। तो हमने तेरह के बटे में एक लिख लिया। अब इसका ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि इसका योज्य प्रतिलोम निकालना बड़ा आसान हो जाएगा। हमेशा ध्यान रखें कि यदि कोई संख्या ये है ए एक बटे इसका यूज जो गुणन प्रतिलोम, जो गुणन प्रतिलोम है वो क्या होगा, ए होगा, नीचे वाली संख्या। या हम ऐसा कहें, इसको हम एक ऐसा भी तो लिख सकते हैं ना, जैसे कि अभी हमने देखा तीन को तीन बटे एक लिख सकते तो एक को एक बटे, तो क्या है गुणन प्रतिलोम, ये जो संख्या है इसी का उल्टा, अप साइड डाउन, उल्टा करना, ठीक है। तो अब ऐसा करने से हम इसका यो जो गुणन प्रतिलोम है वो आसानी से निकाल सकते हैं। नीचे वाली संख्या ऊपर चली जाएगी, ऊपर वाली संख्या नीचे आ जाएगी, राइट, सिंपल सी बात है, ठीक है। इसको आप चाहो तो माइनस ऊपर लिख के भी लिख सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है, ये इसका आंसर हो सकता हो जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है माइनस तेरह बटे उन्नीस का गुणन गुणात्मक प्रतिलोम, तो क्या हो जाएगा, आप सीख ही चुके हो यहाँ से इस वाले सवाल से, उन्नीस ऊपर चला जाएगा और ऋण का तेरह नीचे आ जाएगा, ठीक है। थर्ड वाला सम क्या है, थर्ड वाला सम है एक बटे पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम बराबर, तो इसको भी हम पाँच बटे एक कर सकते हैं या इसको हम पाँच लिख सकते हैं, क्योंकि एक लिखने का कोई मतलब नहीं है। चौथा सवाल क्या है आपका, ऋण पाँच बटे आठ गुणा ऋण तीन बटे सात, ठीक है। इसका योज्य गुणा गुणात्मक प्रतिलोम आपको निकालना है। तो सबसे पहले तो इसको हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व करेंगे मतलब क्या है, इसका हम ब्रैकेट खोलेंगे तो पहले माइनस और माइनस का गुणा होगा, हमने अभी देखा था इससे पहले वाले सवाल में माइनस और माइनस का गुणा क्या था, माइनस गुणित माइनस क्या था, हाँ धन, तो ये प्लस का हो जाएगा, पाँच दिया कितना हो जाएगा पंद्रह, और आठ सात कितना हो जाएगा छप्पन। सही मायने में हमें इसका नहीं, इसका योज्य गुणन प्रतिलोम निकालना है, ठीक है। तो इसी का हम लिखेंगे का गुणन या गुणात्मक प्रतिलोम, तो क्या हो जाएगा, इसका पलट जाएगा, तो ये छप्पन ऊपर चला जाएगा और नीचे पंद्रह आ जाएगा। ये हो गया इसका गुणन प्रतिलोम, ठीक है। पांचवें सवाल में क्या है, minus one into minus two by five, तो इसका गुणन योज्य गुणा गुणात्मक प्रतिलोम नहीं निकालना, हम पहले इसको सॉल्व करेंगे। ब्रैकेट खोलेंगे तो ये वाला माइनस इस वाले माइनस हो जाएगा प्लस, और दो एकम दो, ठीक है, तो प्लस को ना भी लिखो तो चल जाता है पाँच। तो अब हम कह देंगे का गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम पलट के लिख देंगे पाँच बटे दो, ठीक। अब छठवां जो क्वेश्चन है वो क्या है, माइनस वन का माइनस वन का गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है। अब इसको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना। माइनस वन और वन, ये ये दो संख्याएं हैं, माइनस वन और वन, ठीक है, इनका गुणा गुणात्मक प्रतिलोम वो खुद ही होती हैं, ठीक है। क्यों होती हैं? क्योंकि आप माइनस वन को वन अपॉन में वन करके लिख सकते हो, जब इसको आप पलटोगे तो वन अपॉन माइनस वन हो सकता है, ठीक है। या इसको हम ऐसा ना लिख के ऐसा भी लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन वन, लेकिन इसका अर्थ तो एक ही है यही। तो इस प्रकार से ये सवाल जो है आपके पूरे हो चुके हैं, राइट।
तो अब आपको क्या करना है, इनको अच्छे से सीखना है और इंतज़ार करना है आपकी नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चन को बहुत ही बेहतर तरीके से सीखेंगे। खासकर वो क्वेश्चन आपको बहुत आसान लगेंगे जो आपको बहुत कठिन लगते रहे, ठीक है। साथ ही हम कोशिश करेंगे कि एक इस तरीके से सीखें कि आपकी कॉम्पिटिटिव लेवल की भी तैयारी अभी से होती रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आती है तो लाइक बिल्कुल करना है और शेयर अधिक से अधिक करना है। तो थैंक्स फॉर टुडे, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Good day, good bye, take care.